हालो नमाश्कार प्यारे बच्चो मैं विजय बंसल मैथ लेक्चरार जाकर ब्लॉग डिस्टिक फत्यवाद से हैं राइड एजुगेशन डिपार्टमेंट आज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर उच सीखेंगे प्यारे बच्चो आज जो हम सुरू करेंगे हमारे पास हमारी एक्सरसाइज 1.2 हमारी क्लास 10 की जो हमारा चैप्टर फॉर्स्ट है वास्त्विक संख्या है ठीक है उनके बाएर में शुव करेंगे इसके पिछली वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम अपने पहले चार कोशिंस कर चुके हैं आज जो हमने शुव करना है कोशिंबर पांच हम देखेंगे कोशिंबर पांच में आपको क्या कहा है कि जांच कीजिए क्या किसी प्रकर्संख्या N के लिए संख्या छे की गात N अंक जीरो पर शुन्य पर्समाप तो हो सकती है हेच में चीज़ पता करनी है ऌलाज करनी हैं आपके पास om को ऊता हम आ से अब नीज़ानध संव भाइत चुछ व खथा जो कि भाइतश भी और सब्सक्रतय नहीं देखें सबस्क्राइंग को हसام करेंगे हम हमें चेरी संख्या कि अपिन हम इसके अंदर फिरुषग क्या Judd SE एक हम क्या करें माल लेंगी यदी ऐस लेकिन हमें क्या करना इनको शव्दा वाली के रूमें इस चीज को सिद्ध करके दिखाना है ठीक है यह चीज नहीं हो सकती अब इस चीज के लिए हम क्या करेंगी हम हमें छे की घात एन ठीक है शुन्य पर समप्त करते हैं सिद्ध करने की नहीं हो सकती तो हम इसके अंदर ठी वीरुदावास के कॉडिन हम क्या करेंगे मान लेंगे किसी यह चाय दैक्निया भात है ठीक के लिए कग आखरी अंक मीज इकाई का यूं कहिए आखरींग यह कह duplicate अंक м बत्रा सकते हैं आपके पास सुन्नय होगा अगर और वो सुन्नय होगा तो संख्या तो वह संख्या आपके पास जयो किसी भी का इकान का घर 0 है तो वह किस किस से भगू सकता हैं MARY ब्स विवाजिकता नियम से थो से भाग वो सकते हैं वह पांस से भाग होसकते हैं और हो गीरों से भाग होसकते थी । थो आप के पास ďगे वह क्या के नियुक्स रखेड़ें के लिए जीरो मिन्स 10201 ये चीज आपके आपके बनती है तो यह यह भी आपके पास दाही की संख्या जो 10 लेकती हो ऊगया 20 हो गया 30 हो गया 40 हो गया यह सारी संख्या है के आपकी भाज्ज्य संख्या हूं हमें करना होता है अभाज जा गुन घंडों पर तो इसलिए आपके पास किसपर चेक करेंगे मतलब हम मैं पाँस पर देखेंगे ठीक है तो इसलिये हम लेङा है कि जो वो संख्य आपकी तो वह संख्या क्या तै क्या होनी जाइत पांथय कि होगी से विवाजित होगी भाग होगी 5 हमारे पास क्या हुआ छे की घांड जो छे की घांड इन है उसको 5 जल Armor मतलwei की घांड में जा नहीं ब benefited गुननखन में 5 होना चाहिए ठीक है प्रंतु यह संभव नहीं है प्रंतु यह संभव नहीं है यह संभव क्यों नहीं है क्योंकिकलत उसमाव नहीं है ऑफते संथमानेगा मंुद्ध उर्चा भावे संभैक्याय तबसमें तो त्यक्तकिशन और ते चैन उट जो अबशतरों साथ दॉर्च कर सभाव के एक क्रोड़त भावां भागए था इसके बसकुकी दॉया द्वूर्च की गतलों नहीं आपके पास वनने आपाज है गुननखंड गात है तो पाँच इसके पास नहीं नहीं है और ऊओ सब्सक्राइब को उच्छों फॉप हो इने सकता अंत हैं ऐसी कोई प्रकर्त संख्या कि नहीं है मिंच्छे की घात आपकर लिखते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़नो दस कुछ भी लिखें आप ठीक है प्रकर संख्याँ बात करते हैं नहीं है कि जिसके लिए जिसके लिए 6 की घात N 0 पर समाप्त हो ठीक है मीन जिसके लिए क्या हो 6 की घात N 0 पर समाप्त हो ऐसी कोई भी संख्या आमारे पास नहीं बनेगी तो अच्छा ऐसा ही आपके पास जो कोशन्स है अगर आप देखेंगे उधारन नंबर 5 ठीक है वो भी बिल्कुल सेम ऐसे ही द हो अब उस्वाब देखें उसमें हमें किया कह रहा है करने के लिए उसमें कहाँँ चार कि Ghaat N पर विचार कींजिए जहां N प्रक्रसाइज कीजिए क्या एन का कोई ऐसा मान और जिसके लिए चार की घात N अंक शुञ्या पर समाप्त होता है तो आपके पास कुछ भी नही जहां आपके पास यह च्छे कि जगह क्या हो जाएगा चार हो जाएगा ठीक है आपके पास शे की जगह चार हो गया और एक्जाम कोश्क्रमबर आपके पास यह बनेंगे दोबनेंगे कि एक हैं टो आपके जो गुमननखंड ने दो बनें तो आपके आस दो ओर के वल या दो और इसमें पर देंगे कि दो ही आपके पास दो के बला भाज्य गुनन खंड है ठीक है क्योंकि दो की हाथ दो की हाथ अन्नी बन गया प्रिमिस दो दो ही आएगा इसके अंदर इसलिए आपके पास कभी भी जीडो परसमापतर नहीं हो सकता क्लियर अचा उसके बात देखते हैं हमारे पास्मारा नेक्स कोशन कोशन पर छे इसके अंदर हमें क्या करना होगा कोशन पर 6 में हमें कहारा है कि व्याक्या कीजिए साथ की घाथ सासरी घाथ कि लिए साथ गुना 11 गुना 13 गुना प्लस तेरह ठीक है और दूसी संख्या दे इसमें देखें आपके पास कोशन पर छे में कि आपको संख्या क्या दे रहा है यह कि साथ गुना 11 गुना 13 जमा में तेरह अगर आप इसको हल कर लेते हैं ठीक है पहला नंबर तो आप इसको हल कर सकते हैं में जमान लिजे आपने इन सभी को गुना करके जोड़ लिया एक इसके गुना खंड मना आए दो गुना 3 गुना 13 गुना 13 यह इसके गुना खंड बनेंगे ठीक है और आपके इसके गुना खंड बनेंगे तो यह क्या होगी एक भाज्य संख्या होगी ठीक है दूसरा त्रिका अगर आप इसके गुना खंड या जोड़ घटा कुछ नहीं क क्योंकि तेरा बाहर जा चुक है मीन्स आपके पास ये गुणा करकर प्लस करकर संख्या के रूम में बनेगी ठीक है अब क्योंकि आपके पास क्योंकि दी गई संख्या दी गई संख्या तेरा से क्योंकि तेरा गुमना आ रहा है न गुना के रूमे आ रहा है मीजे संख्या तेरा से भाग हो सकती है दी गई संख्या तेरा से विवाजित है ठीक है तेरा से विवाजित है अंत्य है गिए एक भाज्य और इसी के यह पहणा पार में क्या आंग निए पांच को निकाल लें पहला त्रिकाँ तो वही 5045 बनेगा आपका अगर आप करना चाहें ठीक है 5040 इनकी गुणा आगी प्लस 5545 बन जाएगा और फिर उसके गुणल खंड बना सकते हैं ठीक है पांच गुणा 1009 बन जाएगा और नहीं करना चाहें तो पांच को मन निकाल लिया 7 गुणा 6 गुणा 5 तो बाहर चला गया 4 गुणा 3 गुणा 2 गुणा 1 और 5 बाहर है तो एक हो गया अगर आप इनको गुणा करके एक जोड़ेंगे भी इनकी गुणा 1008 बनेगी प्लस एक जोड़कर 1009 बनेगी और 1009 हमारी एक अभाजय संख्या है ठीक है इसलिए इसके गु में आप क्या लिखेंगे क्योंकि ये संख्या क्योंकि दी गई संख्या कि ठीक पांच से विवाजित है तो मेंज पांच से भाग हो सकती है ठीक है अन्त है यह एक भाजय संख्या है? ठीक है? इसलिए यह यह क्या होगी एक भाजया है? संख्या होगी आपके पास clear? आगे दिखें नेक्स नमारे पास question number 7 इसमें हमें क्या कह रहा है करने के लिए? हमें कह रहा है किसी खेल के मेदान इस ओर चक्कर लगाने के लिए सौनिय को 18省ट लगते हैं जब कि इसी मैदान का चक्कर लगाने में रवी को 12 मिद्च लगते हैं माली जी तो ने चल्ला शूर करते हैं तो ऐफारा मिद्ध करती है Jr. यह गिए Firstी ओर दुर से चक्कर लगाने में 18मिद करती है कर लेती है तक बारा मिन अब इन्हों ने गया बारा मिन कर लोगा लेकिन अगले 6 मिन तक वह यहां पहुंचे गी तो अगले 6 मिन उथा और अगले आपको सबसे पहला समय बताने चोटा से चोटा समय की कौन सा हो सकता है मीज आपको लोगुत्तम स्वावरता गया करने के लिए कागे कि हम मालनी जाए इनुन का कि दोने की स्थान से एकी समय पर चलना शू करते हैं जैसे मैंने आपको कहां तो कितने समय वाज़े पुने अरंपरम्भिक स्थान पर मिलेंगे तो हमें एठारा और बारा का एक सेम ग्याद करना होगा हम अठारा के गुनंखंड बनाएगी अठारा मतलिक हा एक और तीन की खाट दो डू आ जाएगा आपके पास इसमें 3 की घात 1, 3 की घात 2 आ जाएगा ठीक है जब आप इनको गुना करेंगे 2 गुना 2 की घात मतलब 3 की घात 2 है तो 3 गुना 3 दूबारा है कर दो घृटेस मिनट बाद मिलेंगे है क्या होगा जो सोनी है वह आपके पास वह ठारा दुनी 36 दो चकर कम्लीट कर चुकी होगी इतने समय में और जो रभी वह बाराती च्छतिस तीन चकर कम्लीट कर चुक हो गए जहां से उन्होंने रेस्टार्ट की थी फिर वहीं उसी जगह पर वह पापस-आपस में पुनहें मिलेंगे और इसकी उधारन है वाकी ठीक है उनको आप खुद ट्राइब करके देखेंगे कि किस प्रकार से हमें उनको करना है ठीक है एक्सराइज 1.2 के और फिरिम्न में कोई प्रॉल्म हुई आपकी तो मुझा मैसेज कर सकते हैं मैं ते किसी लेक्ट्स के अंदर आपके आपकी जो प्रॉल्म होगे उनको सॉल्व कर देंगे उसके बाद आजम स्टार्ट करेंगे हमारे पास अपने इसी लेक्ट्स के अंदर आगे एक्सराइज 1.3 को देखेंगे 1.3 के अंदर हमें क्या है आप परिम्न संख्याओं को सिद्ध करना है कि संख्या ए परिम्न है आ परिम्न संख्या का एक कंसेप्ट रहता है इसको हम पीवटा क्यों के रूमें व्यत कर सकते हैं जहां क्यों आपके पास जीरो के ब्राबर नहीं होनी चाहिए और पी और क्यों से अभाजय संख्याओं होती है आपकी ठीक है हम इंको बोलते है सअभाजय संख्याओं मतलब इन दोनों का जो HCF है एक प्रकार से हमें पी और क्यों का लीजी या आप ए और बी कैह लीजी ठीक है लिखने में यह पर आपके पास ए और बी ज्यादा एजी रहेगा फिर 9 kamrung TEEN बन जाता है एक परिमे संख्या बन जाती एन सभी संख्या इनकोप मैं सध्षिद् 살ic और यह चीजों मार्ब्रक में मिल्टल फ्रीक आइड में जाता है । किसी परिमय संख्या के अंदर को हमने किसी परिमय संख्या से जोड दिया गुना कर दिया या कोई परिमय संख्या उसके अंदर जोड दी घटा कर दी तो जो अंसर आपके पास बना वो भी क्या बनी एक अपरिमय संख्या बनी ठीक है इस चीज के बारे में में सिद्ध करना हो सिद्ध कीजिए कि वर्गमुल पांच एक परिमय संख्या है इनके अंदर हम जो सिद्ध करने का नियम प्रयोग करेंगे वह विरोधा भास मिस कंट्राडिक्शन मैथ्ट है जो हमारा उसका यूज करेंगे हम हमें आपरिमय संख्या सिद्ध करनी है हम मानना वर्गमुल पांच एक परिमय संख्या रेंगे हम किया पांके पास क्या हुआ इसलिए वर्गमुल पांच को हम क्या कर सकते हैं बटा बी अंश बटा हर के रूम में लिख सकते हैं क्योंकि यह परी में संक्या माल लिए हमने और जहां आपके पास क्या हुआ बी ब्राबर नहीं है जीरो के और आप से अभाज्या लिख दीजिए चाहे ए और भी या यू लिख दीजिए अचि और बी खाट हो गया को आपका हर भी जीरो नहीं होना चाहिए इसके बारे में लिखेंगी हैं अब इसमें क्या किया जाएगा इस 5B को अगर हम बटा में एक माल ले तो क्र้ॉस gebुना कर देते हूं क्रोस गुना कर दिया एको गुना एक से किया एक और वर्ग मुल 5 इंटू B आपके पास यह हो गया अब आगे हम क्या करेंगे इसके अंदर वर्ग करने पर हम दोनों तरफ वर्ग कर देंगे वर्ग करने पर आपके पास क्या हो जाएगा एकी घाद 2 और इधर वर्ग मुल 5 इंटू B की घाद 2 करेंगे तो वर्ग मुल 5 का वर्ग 5 हो जाएगा और B की घाद 2 मतलब B गुना में B ठीक है यह हो गया अब एकी घाद 2 के गुना खंड बन गया यह आपके और कोई भी संख्या हमारा जो नियम है अधित्य अभाज्य गुना खंड के रूब में होगी तो मतलब एकी घाद 2 के यह सारी आपके अभाज्य गुना खंड बन गया हमारे पास ठीक है इसका मतलब जो एकी घाद 2 है इन सभी संख्याओं से भागो सकती है इसको आमने लिखना है इसलिए एकी घाद 2 5 से भीवाजित है ठीक है एकी घाद 2 क्या होगी आपके पास 5 से भीवाजित है अब क्योंकि अगर एकी घाद 2 5 से भीवाजित है तो इसलिए तो इसलिए ए भी 5 से भीवाजित होगी ठीक है मतलब एको भी 5 से भीवाजित होना होगा ठीक है क्योंकि आपके पास किसी भी संख्या के अंदर कोई भी आप किसी भी संख्या का वर्ग कर रहे हैं माल लिए 5 का वर्ग किया तो 5 गुना 5 मिर्ण भी संख्या कोपका सब्सक्राय गृ nin essas गुझत सब्सक्राय को मतर हैं 20 Dip के दोग्ण होगी सब्सक्राय घ्लुघ भाग हो रहा है तो बहुत है चल्क है जिसका वर्ग भाग हो रहा है तो वह संख्या भी िृस आपके पास 5 से बिवाजित होगी क्लियर। इसलिए हमने क्या करेंगे यहांपर अनते हैं ए5 से भाग हो रहा है तो मैं इसको पांच सी मान लेता हूं जहां आप के पास C क्या हो गया कोई पुर्णाख हो गया ठीक है जहां सी क्या है पुर्णाख है अच्छा यहां भी आप लिखे दें इनका वर्णन कर दें जहां बी व्रबर नहीं जीरों के ए वै बी पुर्णांख है ठीक है Take a tra nach laws in aag jaa इंगे यह यह पुर्णांग कि पुर्णांख है तो पांच से बाग होसकती है तो आपका जो अनसर है का तो पुर्णांख की आईगा एक यूपलर बिवाजन है लिगरिफ्म द्वारा आपके पास उसके अकॉर्डिंग क्या होगा एव राबर में इन दोनों की गुना 5C प्लस 0 ठीक है तो आपके पास एक इसको में क्या लिए प्लस 0 के जगा एव राबर में 5C फिर हम क्या करते है यहां पर वर्ड करने पर इसका वर्ड करते हैं बड़ा ही important questions है आपके पास ठीक है न, CVC board की बात करें है, HVC board की बात करें, ठीक है किसी भी प्रकार के अपके जो board है सबी के अंदर बड़ा ही important questions है और mostly इंडर आता ही आता है आप ने वर्ग किया है तो एकाँ वर्ग क्या हो गया इसलिए एक हमारे पास एक हो जाएगा और सब्सक्राइब पाँच का वर्ग εκवर कितना हो गया 25 की गात दो क्यूंककी एक गात ब्राबर में पांच है तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं इसको आपके पास एक ही गात दो की जग़ा में क्या लिख लेंगी इसके अंदर अगले आगे concept को गई ही लेख लेते हम क्योंकि क्योंकि एक है alternator आपके पास पांच दौरपके पांच वी कि गश whole kia दो मतलब Pa विक हाथ दो के स्योराइन स्याल तो इसलिए वासी ओजाएगा के पास रहने कि गहाथ दो पांच्से भीवाजित है ठीक है ठीक है विवाजित है और अगर बीचिखाथ दो भी थो भी ठीक है भीभी 5 से विवाजित है अब हम क्या करेंगे यहां आपने कियाथा a 5 विवाजित है इसको अगर हम 1 समी का नंबर दे दे और इसको 2 दे दे तो अब देखें 1 वैं 2 से हमारे पास किया चीज़ हो रही है आपके पास आएगी 1 वैं 2 से एके गुनों खंडों में 5 आ रहे है और बी के गुनों खंडों में 5 आ रहे है इसका मतलब अगर आप HCF ग्याद करते हैं ए और बी का तो वो क्या होगा 5 होगा ठीक है ए और बी का HCF कितना होगा आपका 5 होगा लेकिन हमारे मानना क्या गया था, HCF A और B का क्या होगा, एक होगा, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, कि आपने जो हमने मानना है, ठीक है, उसे विरोधा भास होगा इसका, ठीक है, अंते हैं, यह है, विरोधा भास है, ठीक है, यह क्या होगा, विरोधा भास है, आपके पास contrad रडिक्शन्स होगी इसकी त्यूंब इसलिए वर्गमुल पांच एक एप्रीमे संख्या है कि इसलिए इसलिए वर्गमुल पांच एक एफ रिमे संख्या है क्लिए इस त्रिके सापका question बन जाएगा हमारे पास question number 1 ऐसे ही हम देखते है हमारे पास question number 2 देखेंगे उसमें आपके पास इसी वर्गन 5 के साथ कुछ संख्याओं को दिया गया है ठीक है जोर घटा आगे अंदर किसी भी परिम्य संख्या के साथ किसी दूसरी परिम्य संख्या को जोड़ा सुर्य A-PRIME SINGH blacks ignore के साथ कैसी दूसरी परिमाय संख्य को जोड़ा या गुणा किया जाता है तब उसको हम किस रूम में सुध करेंगी कोशंभर 2 के अंदर हमने इसी प्रकार के GPS को सिध करना है कैसे का cuts को isto किर में हमनों है सिध कीजिए कि तीन प्लस दो व्रूल 5 एक परिमय संख्या है और व्रोफ संख्या में क्या कहने हैं सिद्फ कीजी तolph संख्या में प्रहें हैं पहले भग में एक वर्गुल दो दूसरे में 7 वर्गुल 5 और तीसरे में 6 लोब करेंगे वैसे ही यह कोश्वां पर्ण तीन ठीक है और उस स्थिक्शे से आप इनको ट्राय क 말씀 करके देखेंगे मैं कोश्य घृ दो कर वार हुं आपको हमें टीन प्लस वर्गुल 2 को घarnう तो मानना 3प्लस वर्ग 20 वर्गुल 5 तो परिम्य संख्या है यह मने क्या परिमें संख्या माल लिए आपके पास तो आप क्या करेंगे इस संख्या को इसलिए 3 प्लस 2 वर्ग मुल 5 बराबर में हम A वटा B मानेंगे जहां A वैब B और नाख है ठीक है और B बराबर नहीं 0 के FCF जो A और B के आपके पास वो क्या है एक means 7 अभाजय संख्याइं यह आपकी दोनों की दोनों ठीख है सै भाजय संख्याइं ऐसा कोई जुरूरी नहीं होता कि A और B भी अभाजय संख्याइं हों सै भाजय संख्याइं कहा जाता है मान लेजी आप 10 ठीक है, और 13 का आप HCF निकालते हैं, तो 1 आएगा ऐसी ही हम कोई होर संख्या ले लेते हैं, मान लेते हैं 10, इसके जाए गुर्णषण 2 और 5 बनते हैं, तो किसी होर संख्या को लेते हैं जिसके गुना कुछ और बनते हैं, मालो तीन और साथ को, एककीस, जैसे, दस और एककीस की बात देखें, इनका HCF क्या आएगा? एक आएगा, ये खुद क्या है? एक भाजजय संख्या है, एककीस क्या है? बाजजय संख्या है, लेकिन इनका जो HCF आया है, वो एक आया, ऐसी संख्याएं इसमें देखें यह क्या है ब donating ए यह अ क्या है और तेरा यह अंख्या झाक है ऑ लिए भाजेए आगर उनका HCF एक आता है घृब अगर उनका मेहत्व वर्थक एक आता है तो वह संख्याई आपकी स्याधाजय संख्याई कहलाती है भाज अपोओफव संख्याई मीज़ को प्राइम नंबर्स कहले जो तो एक रोप्राइम नंबर्स आपके पास इसी चीज के अपर चाहें तो उस त्रिक्षे से कर सकते हैं आप इस यहां पर सेम कोशनबर एक की तरह हैं इसको दूसरी तरह लेकर जाएं वर्गूल 5 को बनाने की कोशिश करें तो उसके रहें वह कर सकते हैं लेकिन हम यहां पर क्या करेंगे संख्याओं को बदलते हैं जैसे क्या करेंगे वर्गूल 5 को अगर हमें इधर अखना हो तो एबटा B प्लस का 3 दो जाके किसका हो जाएगा माइनस का 3 और जो 2 गुना में इसके साथ वो दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा भाग का हो जाएगा एक बटा 2 मतलग आपके पास बन गया है आप इनका लगुत्तम लेका लिखना चाहे तो लगुत्तम लेकर लिख सकते हैं ऐसे ही रखना चाहे तो आप ऐसे ही रख सकते हैं आपकी तिनों में से च्वाइस है जिसमर्जी रूब में लिख सकते हैं अब लेखेंगे क्योंकि इन सभी अक्ष्यों के बारे में बात करेंगे दो तीन और एवी है दो तीन एवी इन यह सब क्या है आपके पुरनांख है ठीक है और पुरनांख को आपस में जोडा जाए गुना किया जाए भाग किया जाए कुछ भी किया जाए जो अंसर बनेगा वो भी आपके पास कोई ज़रू नहीं पुरनांख बनेगा लेकिन अगपरीमे संख्या जीरूर होगी ठीक है ठीक है अम पुरनांख है इसलिए इसलिए A-3B 2B ठीक है आपकी जो यह संख्या होगी वो क्या होगी एक परिमे संख्या है और यह तो नहीं इस परिमे संख्या है clear और यह तो भावरी पास परिमे संख्या बन गी लेकिन ब्राबर में क्या देर खिए अपको वर्गमौल 5 अगर ये परीमय संख्याय तो ये भी आतों ही नीची अविवर्गमूल पांच क्या साध्दी तुम्हां की परीमय सरा अमिपकर अग्य है इंप हो ए गल्थ है श्रक्तिंस प्रेंध़ यह विरोधा भास है क्योंकि वर्गमुल में जो संख्या होगी वो क्यों आती है क्योंकि वर्गमुल पांच एक आपरीमे संख्या है अब आपरीमे संख्या के बराबर परीमे संख्या तो हो नहीं सकती इसका मतल जो विरोधा भास हो गया तो हमने जो माना है वो गल्थ है अंत है तीन प्लस दो वर्गमुल पांच एक आपरीमे संख्या है ठीक है इसलिए क्या होगे ह 25 आपके पास टी व्रुवण 3 में देखये आपके पास से यही concept ठीक है इनके अंदर भी आपको बैस यहीं चीजे करनी है जैसे कोश्ण भर तीन में अगर आप देख ते एं मैं इसके 2nd वर्गमूल पाँच तो आपको नियां देख पाँच 5 तो आपके पास 7 वर्गमूल 5 घम्च वन को आपके पास सारा प्रूर्शन यहांसे कड़लेट हो जाता है साथ है केलज जाएगा धुसित तरफ हापके पास तो क्या बन पास क्या संख्या यह बटा मैं साथ भिए क्षाइम NG और इसलिए वर्गुल पांच भी प्रमीज़ जा गी लेकिन वर्गुल पांच क्यूंच परीमंधि संख्या इसलिए आपके पास जो दिए वर्गमूल 2 दे रहे हमें तर्ग तो हुआ यह डाए लोग। है तो इसके अंदर स्ग्याश्यय क्या होगा वर्गमूल 2 इतना है बंद जाएगा उत्ना फर्ण पर दो इससे बहिए हैं तो मतलब A और B पुरनाक है इसलिए जो आपके पास B वटा A है मतलब वो क्या बनगी एक परिमे संख्या बनगी अगर ये परिमे संख्या तो इसके बराबर वर्गमूल दो है वो भी क्या होगी एक परिमे संख्या होगी लेकिन ये विरोधा भास हो गया क्योंकि वर्गमूल में जब एक्चुल में अक्षर है तो वो क्या होती है एक आपरी में संख्या होती है अगर विरुद्धा पास आपरी में यह परी में और यह आपरी में तो इसका मतल जो हमने मानना था एक वटा में वर्गमूल दो यह क्या होगी एक आपरी में संख्या ह होगी है अपके पास है क्लियर ऐसे हैं तक इसेखे रही माड़ में क्छेपलस वर्ग्मूर दो किती है तो हमने माँलिया चेपलस इसके आपके पास एक परीमर संख्या जहां धोर लिए च्छे एंग मालिया तो वरब嗎 आप इंकल गुत्तम लेना चाहें तो बील गुत्तम हो गया ए माइनस छे भी आपके पास यह बन जाएगा इसमें ए और बी और छे ज़िस अंक है तो छे ए और भी यह पुर्णा है इसलिए आपके पास अगर हम देखते हैं ए माइनस 6B यह क्या होगी एक परिमय संख्या होगी तो इसके बराबर जो संख्या वर्गमुल 2 वो भी एक परिमय संख्या होगी लेकिन यह विरोधावास है क्योंकि वर्गमुल 2 एक परिमय संख्या होती है इसलिए आपके पास 6 प्लस वर्गमुल 2 भी क्या होगी एक परिम संख्या होगी ठीक है इस त्रिके से हम इसके तीनों भाग सिद्र कर सकते हैं और इसके अंदर दिये आपके दो तीन उधारन है उनको भी आप खुद अपने अप्ट्राई करके देखेंगे कोई धार नंबर 11 तक और किसी प्रगार की अगर प्रॉड्म सो कोई इस कंसेप्ट ना समझ में आए ठीक है तो आप मुझे पूछ सकते हैं को उधार नंबर 9 में वर्गमुल 3 कहा गया है सेम पहले कोशन की तरह हो जाएगा उधार नंबर 10 में 5 माइनस वर्गमुल 3 और उधार नंबर 11 में 3 वर्गमुल 2 दिया गया जो कोश्या पर दूसरे और तीसरे की तर तो आम मुझे मैसेज कर सकते हैं मैं आपको पूरे नेक्स्ट के लेक्ट्रस के अंदर ने चीज़ों को वारे में एक्सप्लेंग कर दूंगा अगर मेरी वीडियो ची लगे तो इसको लाइक करें अपने दोस्तों मित्रों के इसको जू शेयर करें ठीक हैं ओके थैंकी फ्रेंड्स थैंकी स्ट्रेंट्स